दोस्तों, भारत सरकार ने एक नई सर्विस शुरू कर दिया है, जिससे अब आप किसी भी उम्र के व्यक्ति का birth certificate बनाकर उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। सही सुना दोस्तों आपने, अगर अभी तक आपका birth certificate नहीं बना है तो ये दोस्तों सर्विस आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। आसानी से दोस्तों आप अपना या फिर अपने पूरे फैमिली का birth certificate online apply करके बना सकते हैं और उसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप online birth certificate के लिए अप्लाई करेंगे और कैसे डाउनलोड करना है इन सारी चीजें, ठीक है। तो video pasand ayega to like और शेयर कर देना। दोस्तों online birth certificate apply करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पर सर्विस प्लस लिखकर सर्च कर लेना है। जिसके बाद आपके सामने पहला लिंक आएगा service plus meta data based application, इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपके सामने जो गवर्नमेंट का पोर्टल है ये ओपन होकर आ जाता है। इस पोर्टल से दोस्तों आप एक नहीं बहुत से जो गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट हैं उसे बना सकते हैं। अब birth certificate बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है, तो रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम टाइप करना है रजिस्ट्रेशन के लिए, यहाँ पर ईमेल आईडी टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करना है। यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड सेट कर लेना है। जिसके बाद नीचे दोस्तों आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट में रहते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड दिया है इसे यहाँ पर टाइप करना है। नीचे दोस्तों सबमिट के बटन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। एक बार दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो आपको यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। अब लॉगिन करने के लिए लॉगिन आईडी यहाँ पर टाइप करना है, यानी कि ईमेल आईडी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड टाइप करना है जो आपने सेट किया था, कैप्चा कोड को यहाँ पर टाइप कर लेना है। उसके बाद नीचे लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आप इस पोर्टल पर लॉगिन हो जाओगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब लॉगिन होने के बाद कैसे birth certificate apply करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दिया है व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने दोस्तों गवर्नमेंट के जितने भी सर्विस हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग यहाँ पर 45 प्लस जो है पेजेस दिया है, उस पर जाकर आप चेक कर सकते हैं सर्विसेज को, ठीक है। अब यहाँ पर birth certificate apply करने के लिए सबसे पहले आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर जो है किसी एक स्टेट को जो है सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो स्टेट है उसे सेलेक्ट करते हैं। इस प्रकार से दोस्तों जो स्टेट के सभी सर्विस है ये ओपन होकर आ जाता है। अब इसी में दोस्तों आप देखेंगे तो फोर्थ नंबर पर दिया है issue of birth certificate urban, ठीक है, यानी कि ये अर्बन एरिया वालों के लिए है। उसके बाद सातवें नंबर पर दिया है issue of birth certificate rural, यानी कि ये रूरल एरिया के लिए है।
यहाँ पर आप देखेंगे अर्बन एरिया के लिए अलग दिया हुआ है, रूरल एरिया के लिए अलग दिया हुआ है, ठीक है। तो हम जो birth certificate apply करने वाले हैं वो रूरल एरिया के लिए करने वाले हैं। तो चलिए हम जो है इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। इस प्रकार से आपके सामने जो फॉर्म है ये ओपन होकर आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी फॉर्म को आपको भरना है, ठीक है। इस फॉर्म में सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको date of birth fill up करना है, जिसका भी आप birth certificate बना रहे हैं उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिलअप करना है। लास्ट दोस्तों 2004 से बाद आपका जन्म होना चाहिए तभी आप बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर नेम टाइप करना होगा, फुल नेम, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, नीचे आपको अपने फादर का नेम टाइप कर देना है, जो भी आपके पिताजी का नाम है। उसके बाद उनका आधार कार्ड अगर बना है तो आधार कार्ड नंबर यहाँ पर आपको टाइप कर देना है, यूआईडी नंबर यानी कि आधार कार्ड नंबर। अब यहाँ पर आपको अपने माताजी का नाम टाइप कर देना है, मदर नेम, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर उनका आधार नंबर आपको टाइप कर देना है, ठीक है। जिसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आपको एड्रेस देना है, मीन्स आपके जन्म के समय पेरेंट्स का क्या एड्रेस था वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों नीचे आना है, अब आपको यहाँ पर परमानेंट एड्रेस देना है, ठीक है। जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है जहाँ पर आप परमानेंटली रहते हैं वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। टाइप करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ, अब आपका जन्म कहाँ पर हुआ था, किस जगह पर हुआ था, घर में हुआ था, हॉस्पिटल में हुआ था या फिर अदर, आपको यहाँ पर अपना सेलेक्ट करना होगा इस प्रकार से, ठीक है। जैसे हमारा घर पर हुआ था तो हमने हाउस सेलेक्ट कर लिया है। अब घर पर हुआ था तो घर का पूरा जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। अगर हॉस्पिटल में हुआ था तो हॉस्पिटल का एड्रेस। उसके बाद यहाँ पर जिला सेलेक्ट कर लेंगे, जो ग्राम पंचायत है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, ब्लॉक आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इन्फॉर्मेंट नेम, यहाँ पर आप अपने पिताजी का नाम दे सकते हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं है। उसके बाद उनका जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देना होगा, इन्फॉर्मेंट एड्रेस, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर डिटेल फिलअप करना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपने माताजी का कुछ जो है इंपॉर्टेंट डिटेल देना होगा, जिसमें वो किस गांव किस शहर से हैं वो सब आपको यहाँ पर बताना होगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सारी चीज़ें आपसे जो है पूछा गया है। तो इसमें सबसे पहले आपके माताजी किस गांव से किस शहर से हैं उसका नाम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आना है, ये बताना है कि वो टाउन से हैं या फिर विलेज से हैं। यहाँ पर टाउन एंड विलेज दोनों ऑप्शन दिया है तो आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, किस स्टेट से वो है। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट भी सिलेक्ट करना होगा, कौन से डिस्ट्रिक्ट से वो आते हैं, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिलीजन सेलेक्ट करना है, आपके फैमिली का क्या रिलीजन है, हिंदू या फिर जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपके फादर का कितना एजुकेशन है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है, जितना उन्होंने एजुकेशन किया है। यहाँ पर मदर का जो है आपको एजुकेशन टाइप कर देना है, जितना उन्होंने एजुकेशन किया है। उसके बाद यहाँ पर फादर का ऑक्यूपेशन बताना है, वो क्या काम करते हैं आपके पिताजी, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर मदर ऑक्यूपेशन आपको बताना है, आपके माताजी क्या काम करते हैं वो आपको यहाँ पर बताना होगा। जिसके बाद दोस्तों अगर कोई भी काम नहीं करते तो यहाँ पर एन आई एल लिख देंगे, जैसे हाउस वाइफ है तो। अब यहाँ पर आपके माताजी का एज टाइप करना है, जब उनकी शादी हुई थी तो उनका कितना एज था वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। अब आपके जन्म के समय आपके माताजी का क्या एज था वो दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। जिसके बाद नीचे आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके माताजी के पास टोटल कितने चिल्ड्रेन हैं, कितने बच्चे हैं वो आपको यहाँ पर बताना है। आपको लेकर मतलब कि एक दो तीन जो भी है वो आप यहाँ पर जो है नंबर से टाइप कर देंगे। अब यहाँ पर मेथड ऑफ डिलीवरी नॉर्मल हुआ था या फिर जो भी हुआ था, यहाँ पर तीन ऑप्शन है तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जाता है अटेंशन ऑफ डिलीवरी, यानी कि डिलीवरी के समय डॉक्टर थे या फिर रिलेटिव्स थे, वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। अलग अलग ऑप्शन है तो आप अपने हिसाब से सिलेक्ट करना। अब आपका जन्म जब जन्म हुआ था तो आपका वेट कितना था वो आपको यहाँ पर बताना होगा केजी में। यहाँ पर duration of pregnancy in week आपको टाइप कर देना है वीक में, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऑफिस ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है, सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जिसके बाद बस आपको यहाँ पर जो नीचे कैप्चा कोड दिया हुआ है इसे दोस्तों देख करके आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर जो सबमिट का बटन दिया है इसी पर क्लिक करके आपको जो फॉर्म है ये सबमिट कर देना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप सबमिट कर देंगे उसके बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, उसे आपको संभाल कर रख लेना है, उसी से स्टेटस ट्रैक होगा। स्टेटस ट्रैक करने के लिए यहाँ पर दिया है व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। पहले ही ऑप्शन आएगा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों जो आपको रेफरेंस नंबर मिला है उसे टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद गेट डाटा के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पूरा जो है स्टेटस खुलकर आ जाएगा। अगर दोस्तों आपका birth certificate बन गया रहेगा तो यहीं पर डाउनलोड का भी ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप अपना जो birth certificate है उसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप birth certificate बना सकते हैं और उसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर देना, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।